2019 के लोकसभा सुनाओं के अंदर महागडबंदन को देखते हुए ऐसा लगता था कि पूरे देश के अंदर बहुजन समाज पार्टी नंबर वन पर बनकर आएगी पर ऐसा हो नहीं सका उसके बाद बस्पा सुप्रीमो बहन कुमारी मायवती ने पूरा चिंतन किया और चिंतन के बाद उन्होंने कहीं हार नहीं मानी और 2022 की तैयारी में जुड़ गई संगठन को मजबूत करने के लिए परतेग तीन मंडलों पर बने जाने की वेवस्ता समाप्त करते हुए मंडल ये वेवस्ता लागू की है अब परतेग मंडल का एक परभारी होगा और हर जिले में तीन लोगों की टीम होगी इसके साथ ही राष्टे इस्तर की तरज पर पर परदेश इस्तर पर स्टेट कॉर्डिनेटर बनाए गए हैं बस्पा सुप्रीमों के निर्देशों का पालन यहीं जमीनी इस्तर पर कराएंगे बहुजन वॉलेंटियर फोर्स का मंडल अध्यक्ष पद भी समाप्त कर दिया गया है बस्पा सुप्रीमों ने मिशन 2022 की तैयारिया शुरू कर दी है मायवती ने गुरुवार को माल एवन्यू इस्तित पार्टी कारियले में परदेश भर के पदादिकारियों की बैठक बुलाई इसमें बूत इसकर तक के पदादिकारियों को बुला कर यह संदेश दिया गया की 2022 में होने वाले विधान सबा चुनाओं की तैयारियों में वह अभी से जुड़ जाएं परियोग के तोर पर विधान सबा उप चुनाओं की सभी सीटों को जीतने का परियास करें इसको देखकर लगता है कि 2022 के चुनाव में बसपा सुप्रीमो कुछ करके दिखाने वाली है